एटिमी अपनी शुरुवात के महस 11 सालों में अपने बुन्यादी सिद्धानतों के बल पर आज यहां तक पहुँच चुके हैं हमारे चेर्मेन डॉक्टर हैन गिल पाक ने एक सपना देखा था एटिमी को एक प्रिमायर कंपनी बनाने का और आज हम दुनिया के 17 देशों में काम कर रहे हैं इसका राज है समय की तेज रफटार के साथ बदलती इस दुनिया में खुद को उसी के अनुसार ढाल लेना आज तकनीक जिस तेजी के साथ उन्नत होते जा रहे हैं हम भी खुद को उसी तेजी के साथ उन्नत होते जा रहे हैं तो आईए जानते हैं एटिमी के बारे में और विविस्तार से हमारे चेर्मेन ओनेरेबल डॉक्टर हैन गिल पाक के इस वीडियो के दौरा अभी हम COVID-19 का सामना कर रहे हैं तो प्रश्ण है कि हमारी प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए हम अपने सेमिनारों में वर्चुल रियलिटी की तक्नीक को लागू करेंगे ये Augmented Reality AR, Virtual Reality VR का एक रूप है ये तरह से एक मिश्रित रियलिटी MR है वर्टमान में कई तक्नीकों को मिलाया जा रहा है VR, AR और MR के संयोजन को Extended Reality XR कहते हैं अटॉमी अपने व्यवसाय का संचालन इस Extended Reality का उप्योग करके करेगा XR अटॉमी का मुख्य टूल बन जाएगा आए एक टीजर के रूप में एक वीडियो देखते हैं मान लीजिए कि आप घर के लिए एक सामान खरीदना चाहते हैं फिर आप अपने स्मार्ट फोन का उप्योग करके देख सकते हैं कि वो सामान घर में कैसे फिट होगा आप एक प्रिव्यू देख सकते हैं आईए वीडियो देखें फिर मैं आगे बताऊंगा जैसा कि आप देख रहे हैं जब आप अपनी रसोई के लिए एक सामान खरीदते हैं आप अपने प्रिव्यू के लिए अपने स्मार्ट फोन के कैमरे का उप्योग कर पाएंगे जब आप अपना स्मार्ट फोन अपने वास्तविक रसोई में ले जाते हैं तो आप ये समझ पाएंगे कि उस सामान को कहां रखा जाए। और आपने अभी जूतों को बदलते हुए देखा है ना। अब आपको जूतों की दुकान पर नहीं जाना पड़ेगा। अब आपको खुद को आइने में देखने की जरूरत नहीं होगी। वर्चुल रियलिटी के साथ आप वास्तों में जूते पहन कर समझ पाएंगे और अपने लिए एक जोड़ी चुन सकेंगे। अभी एटोमी साइलो आर्ट में वे एटोमी फिट नामत एक उपकरन तयार कर रहे हैं। इसे एफिट कहा जाएगा। आप अपने स्मार्ट फोन से अपने शरीर को माप सकेंगे। यदि आप अपने सामने साइड और पीछे की तस्वीर लेते हैं तो आपके शरीर का माप डेटा कंपनी को भेजा जाएगा। उस डेटा के साथ वी आर आपके शरीर की एक छवी को पुनहा उत्पन कर पाएगा। आपने वीडियो में अवतार को देखा है। अवतार के शरीर पर जो एक पुतला होगा, उस पर आपके चहरे की एक छवी चिपकाई जाएगी। फिर आप अपने पसंद के कपड़े उस पुतले को पहनाने में सक्षम होगे। आप छोटा साइज पहन सकते हैं। फिर आप उस पर एक मध्यम या बड़ा साइज डाल सकते हैं। आप विभिन साइज पहन कर देख पाएंगे की कौन सा आप के लिए सबसे उप्युक्त है। आप अपनी पसंद का रंग भी चुन सकेंगे। वर्चुल रियालेटी का उभरना एटाव्मी के लिए सच में एक बड़ा अफसर हो सकता है। एटाव्मी ने इस भविश्य की प्रचलन की भविश्यवानी की है। और आवश्यक प्रणालियों को लागू करके एटाव्मी इस उद्योग में अग्रणी बन जाएगा। आप सभी जो एटाव्मी के व्यवसाय से जुड़ चुके हैं। आप सभी व्यवापारी पूरुष और महिला बन जाएंगे जो इस अत्यादुनिक तकनीक के साथ नए युक का नेत्रित्व करेंगे। मान लीजे कि आप अभी अपना व्यवसाय शुरू कर रहे हैं। कल्पना कीजिए कि मैं एटाव्मी में आपके साथ आपकी पूरी यात्रा के दौरान मौझूद रहूंगा। क्या हो अगर आपने ये व्यवसाय शुरू किया पर मैं आपके साथ तब तक मौझूद हूँ जब तक आप सफल नहीं हो जाते और इंपीरियल मास्टर नहीं बनते। क्या होगा। अगर मैं आप से एक वादा करूँ कि मैं पूरी प्रक्रिया के दौरान आपके साथ रहूंगा। आप सफल होंगे। है ना। दरसल मेरा एक 3D फिगर अभी वर्चुल रियलेटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है। आप मुझे अपने डेस्क पर और आपके लिविंग रूम में भी रख पाएंगे। आप तस्वीर लेने के लिए मुझसे गले भी मिल सकेंगे। आप कह सकेंगे मैं प्रेजिडेंट पार्क से पहले मिल चुका हूँ। क्या होगा अगर आप मुझसे प्रश्न पूछेंगे। मैं आपके सभी प्रश्नों के उत्तर कैसे दूँगा। आपके प्रश्नों का उत्तर AIE तक्नीक का उप्योग करके दिया जाएगा। दरसल अभी आपके स्मार्ट फोन में अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न होते हैं जो हमने अनुमान लगाया है कि सदस्य पूछेंगे और उन प्रश्नों के उत्तर भी वहां हैं। ये कैसा रहेगा। संभवता अक्सर पूछे जाने वाले लगभग एक सो प्रश्न हैं। यदि हमारे पास एक हजार उत्तर तैयार हैं तो अधिकांच प्रश्नों के उत्तर होंगे। उधारन के लिए हिमो हिम क्या है। फिर मेरा 3D फिगर आपके प्रश्नों के उत्तर देगा। मैं बताता हूँ कि ये कैसे होगा। क्या आपने हवाई अड़े पर एक रोबोट साहय को देखा है। यदि आप एक प्रश्न पूछते हैं तो रोबोट आपके प्रश्नों का उत्तर देगा। है ना। यदि आप अपना हाथ आगे करते हैं तो रोबोट आपसे हाथ मिलाएगा। है ना। ये वही तकनीक है। मेरा 3D फिगर वर्चुल रियालिटी में मौजूद होगा और मैं आपसे हाथ मिला सकूँगा। आप मेरे कंधों पर हाथ रख कर तस्वीर भी ले सकेंगे। वे अभी 3D फिगर पर काम कर रहे हैं तो अभी ये मेरा 100% रूप नहीं है। पर ये बहुत हद तक मेरे जैसा ही दिखेगा। कल्प ना कीजिए कि ये भविश्य में बिल्कुल मेरे जैसा दिखेगा। चलिए। सब फिर से एक वीडियो देखते हैं। वीडियो चलाए। 4D और द्योगिक समाज में वर्चुल रियालिटी से परे जाकर जल्दी XR का युग आएगा। नमस्ते। मैं चेर्मेन हौन गिल पार्क हूँ। मैं याँ आप सभी के साथ अधिक पास और व्यक्तिगत रूप में हूँ। हम आपको एटोमी में आमंत्रित करते हैं। बिजनस की एक 4D आयामी दुनिया है जो समय और स्थान से परे है। कमपनी तयार कर रही है ताकि हमारे सदस से हमारे प्रोडेक्ट्स बनाने में अधिक प्रभावी बन सकें। क्या आप मेरे हाथ में ये जीवन्त मैकरेल देख पा रहे हैं। अब मैं इसे आपके हाथों में डालूंगा। फैशन सामानों के लिए आप और्डर्स पर अपनी पसंद के रंग और डिजाइन चुन कर अपने अवतार को कपड़े पहना सकेंगे। यदि आप अटॉमी के XR एप से अपने शरीर की तस्वीर लेते हैं, तो एप अपने आप ही आपके शरीर के आकार को मापेगा। फैशन मार्किट पर उन लोगों की पकड़ होगी, जो कंज्यूमर्स की प्रात्मिक ताओं और डेटा की पहचान करने में सक्षम होंगे। एटॉमी एक ऐसी दुनिया के लिए मार्क प्रशस्त करेगी, जहां लोग समुद्र तट पर लेटे-लेटे सेमिनारों में शामिल हो सकेंगे। हाला की COVID-19 एक और बड़ा परेक्षन है, पर एटॉमी उस परेक्षन को भविश्य में आगे बढ़ने के अफसर में बदल देगा। ये परेक्षन एक बाधा नहीं, बलकि एक अग्रिम कदम होगा। साहस का ये मतलब नहीं कि आपको डरना लगे। इसका मतलब है अपने डर का सामना करना। चलिए, सब साहस दिखाएं। यदि आप सपष्ट रूप से सपने देखेंगे, तो आपका सपना सर्च होगा। एटॉमी आपके चार आयामी व्यवैसाय के लिए प्रोच साहन करेगा। हमारी भविष्य की दुनिया ऐसी ही होगी। भविष्य में आपको व्याक्या करने की जरूरत नहीं होगी। मैं व्यापार के बारे में समझाने के लिए आपके साथ रहूँगा। हाला कि यदि आप ऐसी दुनिया के आने पर इससे जुड़ने का निरने लेते हैं तो शायद बहुत देर हो चुकी होगी। जब वह समय आएगा तो यह व्यवैसाय तीवर गति से बढ़ेगा। यदि आप इस व्यवैसाय को अभी से धीरे धीरे करते हैं तो ऐसी दुनिया के आने तक आप इसमें बहुत आगे निकल चुके होंगे। मुझे विश्वास है कि अब आप एकसार के बारे में थोड़ा समझ गए हैं। मैंने आपसे पहले कहा है कि अटॉमी आपको एक व्यक्तिगत मंच खोलने में मदद करेगा। निकट भविश्य में अटॉमी की वेब साइट जो आनलाइन शॉपिंग मॉल है उसे आपके व्यक्तिगत शॉपिंग मॉल में बदल दिया जाएगा। तो इस शॉपिंग मॉल के पहले पने पर आपकी तस्वीर ही सबसे पहले दिखाई देगी। माल लीजिए कि आप ये व्यक्तिगत शॉपिंग मॉल बनाते हैं और आप सोशल मीडिया के जरिये अपने दोस्तों को इसके बारे में बताते हैं। आपको बस अपनी आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना है और आप इस व्यक्तिगत शॉपिंग मॉल को शेर कर सकेंगे। आपके दोस्त शायद कम उमीदों के साथ इस पर आएंगे। पर फिर वे लेंडिंग पेज पर आपकी तस्वीर देखेंगे, आपके व्यक्तिगत वीडियो भी अपलोड किये जाएंगे, आपकी पारिवारिक छुटियों की यात्रा की कहानिया होंगी, और आप उस व्यक्तिगत आउनलाइन स्पेस पर लिख पाएंगे, आप वीडिय संद हैं, आप वीडियो और लेखन के भी माध्यम से समबाद कर सकेंगे, और अगर आप अटामी के कुछ प्रोडेक्ट्स पर ध्यान केंद्रित करना चाहते हैं, तो आप ये प्रोडेक्ट चुन सकते हैं और उन्हें अपने पेज पर अपलोड कर सकते हैं, आप शौपिंग मॉल बन जाएगा, है ना, ये संभव है, कंपनी आपको ये व्यक्तिगत शौपिंग मॉल बनाने में साहता करेगी, जहां आप अपनी व्यक्तिगत गती विधियों को पोस्ट कर सकेंगे, और अपने दोस्तों को संदेश भेज पाएंगे, एक नया युग आए जहां व्यक्तिगत प्लेट फॉर्म अन्य व्यक्तिगत प्लेट फॉर्म से जुड़ जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूं कि एटामी ऐसी कंपनी होगी, जो पोस्ट प्लेट फॉर्म की दुनिया के लिए मार्ग प्रशस्त करेगी, जो प्लेट फॉर्म युग के बाद अ शामिल होने का प्रयास करते हैं, वो एटामी की और जोर शोर से आएंगे, हम एक ऐसी दुनिया बनाएंगे, जहां सभी डिस्टिब्यूशन को एटामी से गुजरना होगा, यही एक मात्र रास्ता है, फिलहाल प्लेट फॉर्म व्यापार मॉडल में, जब सभी लोग एक सा उस प्लेट फॉर्म पर आते हैं, पूरा फाइदा प्लेट फॉर्म मालिकों के पास जाएगा, इन प्लेट फॉर्म के विकास में योगदान देने वाले टर्मिनल और अधिक गरीब होंगे, जिससे आए में व्यापक अंतर होता है, पर एटामी में क्या होगा, हमारे प्रो 31 प्रतिशत वापस देती है, इस तरह से हर कोई लगातार लाब उठा सकेगा, इसलिए मेरा मानना है कि एटामी उचे आदर्शों वाली कंपनी है, क्योंकि ये असमान आये विभाजन की सबसे बड़ी समस्या के लिए एक वेकल्पिक समाधान प्रस्तुत कर सकता है, जो धन उनके असंतुलन का परिणाम है, मैं कह रहा हूँ कि हम एक ऐसी कंपनी बन सकते हैं, जो सो वर्षों तक रहेगी, और विक्री में सो बिलियन डॉलर सेल को पार करेगी, मुझे उमीद है कि आप सभी में बहुत से लोगों को ये सच्चाई बताने के लिए आत्म विश्वास और शक्ती होगी, अगली बार मैं आप सभी के लिए एक अधिकी अथार्थवादी वीडियो बनाऊंगा, एक ऐसी दुनिया आएगी जहां 3D वर्चुल रियलेटी और एक्स्टेंडिड रियलेटी आपकी उंगलियों पर होगी